कि nitishkumar जी लगातार सोशल इंजीनियरिंग के नाम पर कई जाति समूहों के साथ खिलवाड़ करते जा रहे हैं। अति पिछड़ों की ये लगातार सत्रह वर्षों से सत्ता में है, लेकिन अति पिछड़े वर्गों की स्थिति पहले से और बदतर हुई है। अभी जातीय जनगणना होगी, इसी के भय से ये बजटिंग की बात कर रहे हैं कि जब जाति जनगणना होगी तो इनकी पोल खुल जाएगी कि आबादी इनकी ये है और राजसत्ता में या सारे जगहों पर इनकी भागीदारी ये है। तो उस समय ही कही गई थी कि हर खेत को पानी देंगे, हर हाथ को काम देंगे, लेकिन क्या स्थिति है? आज भी बिहार से बड़े संख्या में मजदूर जो है सब पलायन करते हैं। हर हाथ को काम नहीं, इसलिए लोग बाहर जाते हैं काम करने, पलायन हो रहा है। पलायन का इनके पास कोई डाटा नहीं है कि कितने मजदूर हमारे बिहार से बाहर गए हैं और बाहर काम कर रहे हैं। वो तो कोविड के समय में देखने को मिला। जो भी सिंचाई परियोजनाएँ थी या सिंचाई इनका जो कार्यालय है वह बोर्ड पर चलता है, कागज़ पर चलता है, एक इंच भूमि का सिंचाई इनसे नहीं हो रही है।
बिहार में इन दिनों nitishkumar जो है एक से एक काम करे। उन्होंने 2020 में जो है कहा था कि मेरा सात निश्चय टू जब आएगा तो उसके अंत तक जो है यानी 2025 तक हर खेत में सिंचाई का पानी पहुंच जाएगा। और साथ में इस बार जो मीटिंग हुई है कैबिनेट की, उसमें कहा गया कि अति पिछड़ों के लिए स्पेशल बजट बनाया गया है उनके विकास के लिए। हमारे साथ रामबली चंद्रवंशी हैं, एमएलसी हैं राष्ट्रीय जनता दल से। सर, पहला सवाल यही कि अति पिछड़ों के लिए स्पेशल बजट बन रहा है।
देखिए, nitishkumar जी शब्दों का जाल फैला करके लोगों को ठगने का काम करते रहे हैं। अति पिछड़ों की ये लगातार सत्रह वर्षों से सत्ता में है, लेकिन अति पिछड़े वर्गों की स्थिति पहले से और बदतर हुई है। और अभी जातीय जनगणना होगी, इसी के भय से ये बजटिंग की बात कर रहे हैं कि जब जाति जनगणना होगी तो इनकी पोल खुल जाएगी कि आबादी इनकी ये है और राजसत्ता में या सारे जगहों पर इनकी भागीदारी ये है। इसके डर से इस तरह के हथकंडा अपना रहे हैं, इसलिए और कोई बात नहीं है। जाति जनगणना के भय से ये सब बातें हो रही हैं।
सिंचाई की सर व्यवस्था अभी आज के भी पेपर में आया है कि सिंचाई की व्यवस्था जो है हर खेत तक पानी पहुंचाएंगे।
ये मामले में भी nitishkumar जी का जो देखिएगा कि कृषि रोड मैप जो पहला बना था उसमें सारे चीज़ों पर आप अगर मूल्यांकन करेंगे, समीक्षा करेंगे तब फेल हो गया। अब इसका एक्सटेंशन हुआ, इसमें कोई भी चीज़ लागू नहीं हुआ। उस समय ही कही गई थी कि हर खेत को पानी देंगे, हर हाथ को काम देंगे, लेकिन क्या स्थिति है? आज भी बिहार से बड़े संख्या में मजदूर जो है सब पलायन करते हैं। तो हर हाथ को काम नहीं, इसलिए लोग बाहर जाते हैं काम करने, पलायन हो रहा है। पलायन का इनके पास कोई डाटा नहीं है कि कितने मजदूर हमारे बिहार से बाहर गए हैं और बाहर काम कर रहे हैं। वो तो कोविड के समय में देखने को मिला कि हज़ारों हज़ार लोग यहाँ करीब करीब पच्चीस तीस हज़ार का डिजिटलाइजेशन जो हुआ था उस समय जो रजिस्ट्रेशन हुआ तो पता चला कि तीस हज़ार यहाँ ये तीस लाख मजदूर यहाँ से बिहार से बाहर गए हैं। तो खेत की पानी जहाँ तक है, अभी देखिएगा कि सुखाड़ की स्थिति है, तो सुखाड़ की स्थिति में बिहार के जहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था नहर की नहीं है उन क्षेत्रों में जाएंगे तो कहीं भी धान की रोपनी अभी तक नहीं हुई है और धान की रोपनी का समय लगभग ख़त्म होने जा रहा है। और एक तरह से बिहार में अकाल की स्थिति हो गई है। जो भी सिंचाई परियोजनाएँ थी या सिंचाई का जो कार्यालय है वह बोर्ड पर चलता है, कागज़ पर चलता है, एक इंच भूमि का सिंचाई इनसे नहीं हो रही है। अभी तीन चार दिन पहले हम गए थे, कुर्था में गए थे। उस समय कुर्था के एक बड़े नेता हुआ करते थे जगदेव प्रसाद जी, उन्होंने हमीद नगर पुनपुन सिंचाई परियोजना की बात की थी, लेकिन वह उन्नीस में नदी जोड़ो आंदोलन की बात किया था कि हम सोन नदी की पानी को पुनपुन में गिराएंगे, पुनपुन की पानी मोरहर में गिराएंगे और मोरहर की पानी और किसी एक नदी में गिराने की बात थी। तिरसठ की बात। आज ये नदी जोड़ो की बात आज ये कर रहे हैं, तो वह योजना को डाइवर्ट कर दिया गया और उससे एक इंच भूमि सिंचाई नहीं हो पा रही है। तो इस तरह से बिहार सरकार की जो दावा है बिल्कुल खोखला है, कहीं से भी सिंचाई की व्यवस्था नहीं हुई है और किसान त्राहिमाम है मचाए हुए हैं और अकाल की स्थिति उत्पन्न हो।
सर, रोहतास का ये जो पूरा एरिया है उसको कहा जाता था कि धान का कटोरा है। परसेंटेज आ रहा है कि लगभग दो से तीन परसेंट भी वहाँ पर रोपनी जो है नहीं हुआ है और सूखा घोषित करने का बात तो हो रहा है लेकिन अभी तक हुआ नहीं।
देखिए, रोहतास के इलाका, उसी इलाके से हमारे स्वर्गीय जगजीवन राम जी आते थे और जगजीवन राम जी की ये then थी कि उन्होंने तीन चार ज़िलों को और नहर से, नहर परियोजना से, नहर की सिंचाई की व्यवस्था के लिए नहर की खुदाई के काम किया और आज नहर के द्वारा के नहर के कारण ही उसको धान के कटोरा कहा जाते थे। मतलब था कि सिंचाई पर किसान ये प्रकृति पर निर्भर नहीं थे, बल्कि उन्होंने नहर के द्वारा सिंचाई की व्यवस्था थी। लेकिन उस नहर की जो व्यवस्था आज देखेंगे, जीर्ण शीर्ण हालत देखेंगे, सिल्टेशन के कारण उसकी उड़ाही नहीं हो पा रही है ठीक से, उसमें पानी नहीं जा पा रहे हैं, जिसके वजह से जो सिंचित भूमि थी वह भी नहीं हो पा रही है। इसलिए यह सरकार तो जो व्यवस्था पहले के ज़माने में की थी, जगजीवन राम जी के ज़माने में या अंग्रेज़ के ज़माने में, उसको भी मेंटेन करने में यह नाकाम हो रही है और आगे के सिंचाई की व्यवस्था करने में तो बात ही अलग है।
लेकिन एक एक सवाल और है सर कि पिछले दिनों नीतीश जी ने लोहार जाति को जो है एसटी में शामिल कर दिया था, अब सुप्रीम कोर्ट में जो है रोक लगा दी है, यानी कि अति पिछड़ा, ऐसे तो भारत सरकार के अनुसार अति पिछड़ा नाम का कोई चीज़ है नहीं, पिछड़ा के रूप में ही जाना जाता है, लेकिन जो लोड बढ़ रहा है अति पिछड़ा जातियों में और जो वैकेंसी आ रही हैं या जो आरक्षण का जो बंटाधार यानी सत्ताईस परसेंट में ही सभी को देना पड़ रहा है, उस पर क्या असर पड़ेगा?
आपने ये सवाल बहुत अच्छा किया है कि nitishkumar जी लगातार सोशल इंजीनियरिंग के नाम पर कई जाति समूहों के साथ खिलवाड़ करते जा रहे हैं और मैं तो इसे एक नया शब्द कहा था, जाति घोटाला।
जातीय घोटाला करने का काम नीतीश कुमार जी करें। कई जातियों को इन्होंने शेड्यूल ट्राइब में कर दिया, शेड्यूल कास्ट में कर दिया, बिना कोई इथनोग्राफिक रिपोर्ट के, बिना कोई वैज्ञानिक सर्वे के, बिना कोई उसका ड्यू प्रोसेस के पालन किए बिना, जिसका नतीजा, जिसका परिणाम क्या हुआ कि अभी सुप्रीम कोर्ट से इन्हें फटकार लगी, तब जा कर के लोहार जाति को फिर से पुनः अति पिछड़ा वर्ग में शामिल किया गया है। और लगातार कई जातियों को पिछड़ा वर्ग से हटा करके अति पिछड़े वर्ग में शामिल किया गया, लेकिन उनकी एक अलग आबादी होगी, एक संख्या होगी, उस संख्या के अनुपात में आरक्षण की समीक्षा इन्होंने नहीं किया, आरक्षण बढ़ाने का काम नहीं किया, तो उन जातियों पर लोड बढ़ते जा रहा है। और ऐसा देखा गया है हाल के दिनों में कि कई समुन्नत जातियों को भी उन्होंने उठा करके अति पिछड़ा वर्ग में डाल दिया है और कई जातियों को तो इन्होंने नामो निशान मिटा दिया और कहा कि आज से ये शेड्यूल कास्ट जाने जाएंगे। और जैसे ताती ततवा पटवा का इन्होंने डिलीट कर दिया, ख़त्म कर दिया जाति सूची से, और उसके बदले कहा कि आज से ये जाति पान जाने जाएंगे। जबकि सभी लोग जानते हैं कि जाति का उल्लेख सर्वे में होता था और सर्वे में ऑलरेडी लिखा हुआ है ताती ततमा एक जाति, तो उसको ये ख़त्म कैसे कर सकते हैं? जाति ख़त्म करने का किसी के पास न कोई विधान है, न कोई इंस्टीट्यूट है। तो यह जाति ख़त्म करने का भी एक घोटाला नीतीश कुमार जी के ही राज में हुआ है। इसलिए सारे जातियों को इधर से उधर, इधर से उधर करके आज एन प्रकरण प्रकारेण सत्ता में बने हुए हैं। लेकिन इसका सच्चाई बहुत जल्दी सामने आ जाएगी और तब नीतीश कुमार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
ठीक है। तो रामबली चंद्रवंशी जी थे, एमएलसी हैं राष्ट्रीय जनता दल से। आपको वीडियो कैसा लगा बताइए। YouTube पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।